नमस्कार, मैं योग गुरु राजेश। आज हम सीखेंगे भस्त्रिका प्राणायाम को कैसे आप ठीक प्रकार से कर सकते हैं अपने रोगों के अनुसार। देखिए, भस्त्रिका प्राणायाम वैसे तो तीनों दोषों को बैलेंस करता है, वात पित्त कफ तीनों दोषों में आप इसको कर सकते हैं। यदि हाई बीपी है तो सहजता से करें, मृदुभाव से करें। एक्यूट अस्थमा की प्रॉब्लम है तो भी आप धीरे धीरे ही इसका अभ्यास करें। भस्त्रिका प्राणायाम आपकी बॉडी को ऑक्सीजनेटेड करता है और बॉडी से कार्बन डाइऑक्साइड और दूसरे विषैले तत्वों को बॉडी से बाहर निकालता है, लेकिन विधि ठीक होनी चाहिए, इस पर विशेष ध्यान दिया जाए। भस्त्रिका प्राणायाम करते समय हम दोनों नोस्ट्रल से धीरे धीरे लंबा श्वास भरते हैं और गहरा लंबा श्वास ही बाहर छोड़ते हैं। यदि श्वास भरने में लगभग 15 सेकंड आप लगाते हैं तो 15 सेकंड में ही श्वास को बाहर छोड़ना है। एक समान समय, एक समान फोर्स होना चाहिए। इस प्रकार से आप भस्त्रिका प्राणायाम का अभ्यास करेंगे। धीरे धीरे गहरे श्वास लें। तो सहजता के साथ 15 सेकंड तक श्वास को भरने की कोशिश करें और 15 सेकंड तक ही श्वास को बाहर छोड़ें। तो जिन्हें बीपी हाई रहता है, एक्यूट अस्थमा, वो इस प्रकार से करेंगे। यदि आपका बीपी लो रहता है और दूसरे अन्य कोई भी रोग हैं तो थोड़ा आप इसको, इसकी गति को बढ़ा भी सकते हैं। इस प्रकार से करें। भस्त्रिका, भस्त्र कहते हैं धोकनी को। लोहार के पास एक धोकनी होती है जिसका प्रयोग लोहार अग्नि को जलाने के लिए करता है। ठीक उसी प्रकार से भस्त्रिका प्राणायाम का अभ्यास भी हम अपने शरीर की अग्नियों को प्रज्वलित करने के लिए करते हैं। यदि आपकी बॉडी में आलस्य रहता है, कफ से संबंधित रोग है, तो आप थोड़ा फास्ट भी इसको कर सकते हैं, जिस प्रकार से मैंने अभी आपको करके दिखाया। अर्थात पाँच सेकंड में श्वास को भरना और पाँच सेकंड में ही श्वास को बाहर छोड़ देना। एक समान फोर्स, एक समान गति होनी चाहिए, इसका विशेष ध्यान रखें। गलत प्रकार से यदि आप प्राणायाम का अभ्यास करते हैं तो उसके बेनिफिट आपको नहीं मिल पाते।
आपका समय व्यर्थ जाता है और आपको निराशा हाथ लगती है। और यदि आप ठीक प्रकार से प्राणायाम का अभ्यास करेंगे तो निश्चित रूप से आपको 100% लाभ होगा और ऐसा कोई रोग नहीं जो प्राणायाम का अभ्यास करने से ठीक नहीं होता, क्योंकि हम यहाँ आसनों का इफेक्ट भी बॉडी पर नहीं हो पाता या एक्सरसाइज करने का प्रभाव बॉडी पर नहीं आता, वहाँ प्राण इतना सूक्ष्म होता है कि उन सूक्ष्म से सूक्ष्म नाड़ियों के ऊपर भी उसका इफेक्ट आ जाता है। तो प्राणायाम हर रोग में किया जा सकता है, लेकिन किस ढंग से करना है उसको आप ठीक से समझें और उसी प्रकार से उसका अभ्यास करेंगे। तो भस्त्रिका प्राणायाम आप निरंतर प्रतिदिन सुबह के समय इसका अभ्यास ज़रूर करें। 5 से 10 मिनट तक आप इसे धीरे-धीरे बढ़ा सकते हैं। प्रारंभ में जब आप इसको स्टार्ट करना प्रारंभ करते हैं तो अपनी बॉडी की कैपेसिटी के अनुसार ही इसका अभ्यास करें। कोई जोर ज़बरदस्ती ना करें, गलत ढंग से न करें, इन बातों का विशेष ध्यान रखें। तो ये वीडियो आप अधिक से अधिक Share करें ताकि प्राणायाम की सही जानकारी सभी तक पहुंच सके और प्रत्येक व्यक्ति इसका बेनिफिट उठा सके। आप लोग स्वस्थ रहें, निरोग रहें, इन्हीं शुभकामनाओं के साथ ओम शांति।